सर्वेभ्यो नमः। देववाणी संस्कृतम यूट्यूब चलदृश्यम प्रति भवतां भवतीनां च हार्दं स्वागतम। मित्रों, रचनानुवाद कौमुदी की लाइव कक्षा संख्या 204 को आज हम पढ़ने जा रहे हैं। 203 कक्षाओं को हमने पढ़ लिया है, कोर्स बना दिया है, प्लेलिस्ट में आप देख लीजिएगा रचनानुवाद कौमुदी नाम का कॉलम। हम गत कक्षा में हमने आपको यह पढ़ाया था स्वदेश प्रेम, इसका संस्कृत अनुवाद बनाना सिखाया था आपको, और आज इसके आगे है पंद्रहवा पैराग्राफ है स्वावलंबन। आइएगा इसको एक बार पढ़ लेते हैं, फिर इसकी संस्कृत आपको बना करके मैं बता देता हूं। स्वावलंबन एक दिव्य गुण है जो बड़े से बड़े विघ्नों और कष्टों को नष्ट करके जीवन के मार्ग को सुखमय बना देता है। यह एक ऐसी अपूर्व शक्ति है जिसके आगे संसार की सभी शक्तियां तुच्छ हैं। जहां स्वावलंबन है वहां उन्नति है, जहां पर मुखो मुखापेक्षता है वहां अवनति है। इसलिए कहा गया है कि परमात्मा भी उसकी ही सहायता करता है जो अपनी सहायता स्वयं करता है। जो मनुष्य, जो समाज, जो राष्ट्र स्वावलंबी होता है वही संसार में उन्नति के शिखर पर चढ़ता है। जो दूसरों पर आश्रित रहते हैं वे कभी भी उन्नति नहीं कर पाते हैं। प्रत्येक भारतीय का कर्तव्य है कि वह स्वावलंबी, पुरुषार्थी तथा अध्यवसायी हो। परिश्रम करने में गौरव समझे और अपनी तथा अपने देश की उन्नति करे। अब आपको इसकी संस्कृत बनानी है और मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ इसकी संस्कृत क्या होगी, आप उसमें परिवर्तन कर सकते हैं। ये व्हाट्सअप नंबर दिया गया है मित्रों आपको, यहाँ पर आप संपर्क हमसे कर लीजिएगा यदि कोई कठिनाई होती है आपको तो। चलिएगा, ये लीजिएगा, आपके लिए मैंने लिखा है कि स्वयं मैं लिखता हूँ अपने हाथों से, ठीक है।
चलिएगा। स्वावलंबनम, स्वावलंबन, स्वावलंबनम एको दिव्यो गुणो वर्तते। स्वावलंबन एक दिव्य गुण है। यो गुरुतमान विघ्नान कष्टान च विनाश्य जीवन मार्गम सुखमयम करोति। करोति की जगह विदधाति भी प्रयोग कर सकते हैं, कोई एक प्रयोग कर लीजिएगा, चाहिए चाहिए। जो बड़े से बड़े कष्टों को, विघ्नों को और कष्टों को नाश करके जीवन के मार्ग को सुखमय करता है। एषा एका इत्थम अपूर्वा शक्तिरस्ति यस्य समक्षे संसारस्य सर्वाः शक्तयो हीनाः सन्ति। एषा, ये पुल्लिंग मैंने निर्देश किया है क्योंकि ये किसको कह रहा है? दिव्य गुण को। ऐसा माने यह दिव्य गुण एका इत्थम अपूर्वा शक्तिरस्ति, ये एका ये शक्ति को कह रहा है, इसलिए स्त्रीलिंग आ गया है, ध्यान देंगे। माने एक इस प्रकार की अपूर्व शक्ति है जिसके समक्ष संसार के सभी शक्तियां हीना माने छोटी, तुच्छ हैं, तुच्छ हैं, कमजोर हैं। यत्र स्वावलंबनम वर्तते तत्रोन्नतिरस्ति, यत्र परामुखापेक्षिता वर्तते तत्रावनतिरस्ति। जहां पर स्वावलंबन है वहां उन्नति है, जहां परमुखापेक्षिता होती है माने पराधीनता होती है, दूसरों के मुख के सामने ही देखते रहना कि यही मेरी नैया पार लगा दे, तो वहां अवनति होती है। ये सिद्धांत है मित्रों। बात छोटी लग रही होगी पर ये जीवन का सार है मित्रों। अतः एवोक्तमस्ति यत परमात्मा अपि तस्यैव साहाय्यं करोति यः स्वसाहाय्यं स्वयं करोति। कहते हैं अतः एव उक्तमस्ति, ये कहा ही गया है, ऐसा कहा गया है कि परमात्मा माने यत की, कि परमात्मा भी उसी का ही सहायता करते हैं, उसी की ही सहायता करते हैं जो अपनी सहायता स्वयं करता है। आलसी निकम्मे निठल्ले व्यक्ति की परमात्मा सहायता नहीं करते, पुरुषार्थी की करते। यो मनुष्यः यः समाजः यद राष्ट्रं स्वावलंबी भवति तदेव संसारे उन्नतेः शिखरमारोहति। ठीक क्या ध्यान देंगे, जो मनुष्य, जो समाज, जो राष्ट्र, या दो प्रकार के शब्द हैं, ये पुल्लिंग, दो शब्द पुल्लिंग है और ये एक नपुंसकलिंग है। और ये जो स्वावलंबी, ये तीनों को कह रहा है, तीनों को कह रहा है। तो अब इसमें कौन सा लंबा लिंग करें, पुल्लिंग करें या नपुंसकलिंग? तो ऐसा नियम है व्याकरण का, हमने आपको पूर्व में पढ़ाया भी है कि जहां पर कोई विशेषण है, कोई विशेषण जब उसका विशेष्य कई लिंगों का हो, कई लिंगों का हो, तो उस विशेषण में क्या कर देना चाहिए, नपुंसक लिंग कर देना चाहिए और एक वचन कर देना चाहिए। माने बहुवचन भी कर सकते, एक वचन। तो यहां पर मैंने नपुंसकलिंग एक वचन कर दिया है। अब ये स्वावलंबी इसको भी कहेगा, इसको भी कहेगा, इसको भी कहेगा, ध्यान देंगे, ठीक है। स्वावलंबी भवती, जो स्वावलंबी होता है, जो राष्ट्र, जो समाज, जो मनुष्य, वही संसार में उन्नति के शिखर पर चढ़ता है, आरोहति। आइएगा, ये पराश्रिता भवन्ति ते कदापि उन्नतिम न प्राप्नुवन्ति। और जो पराश्रित होते हैं, पराधीन होते हैं, वे कभी भी उन्नति को प्राप्त नहीं करते हैं, वो तो गरीब निर्धन बने रहते हैं। इसलिए मित्रों, आप यदि बड़े बनना चाहते हैं तो सबसे पहले इस बात को धारण कीजिएगा कि आपको पराधीन नहीं रहना है, स्वयं पुरुषार्थ करना है। कोई बात नहीं, जितने साधन है उतने में ही आपको पुरुषार्थ करना है। धीरे धीरे साधन बढ़ते जाएंगे, आपका पुरुषार्थ आपके साधनों को बढ़ाता जाएगा। प्रत्येकं भारतीयस्य कर्तव्यमस्ति यत् स स्वावलंबी पुरुषार्थी अध्यवसायी च भवेत्। प्रत्येक भारतीय का कर्तव्य है यत् कि वह स्वावलंबी, पुरुषार्थी और अध्यवसायी होवे। ये प्रत्येकम क्या है वास्तव में, ये षष्ठी का रूप है, ध्यान देंगे, ये अव्ययी भाव समास होता है। तो षष्ठी विभक्ति में प्रत्येकम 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 ऐसा ही बनता है, ठीक है। तो ये वास्तव में इसका विशेषण है एक तरह से, प्रत्येकम भारतीयस्य, परंतु इसका रूप ऐसा ही रहेगा प्रत्येकम, ये मैंने आपको बता रहा हूं, ठीक है। परिश्रमे गौरवम गणयेत स्वस्य च स्वस्य तथैव स्वदेशस्य उन्नतिं कुर्याच्च। कहते हैं परिश्रम में मनुष्य को क्या है, परिश्रम में गौरव गणयेत, माने गौरव समझना चाहिए परिश्रम करने में, उसको शर्म नहीं आनी चाहिए।
स्वस्य माने अपनी, तथैव स्वदेशस्य, और अपने देश की वैसे ही उन्नतिम चकुर्यात, और अप, उन्नति को करनी चाहिए, अपनी भी उन्नति करनी चाहिए और देश की उन्नति करनी चाहिए। देश उन्नत होगा तो मनुष्य उन्नत होगा उस देश का। और यदि व्यक्ति ने स्वयं कोठी बंगले खड़े कर लिए और देश की आ, सीमाएँ असुरक्षित हैं तो कभी भी खतरा है उसके जीवन को। और कोई व्यक्ति अपने देश की सीमाओं को मजबूत करता है परंतु झोपड़ी में रहता है तो वो बहुत सुरक्षित है, झोपड़ी में उसका जीवन सुरक्षित है। जिस देश के लोगों की सीमाएँ सुरक्षित होती हैं उस देश के लोग झोपड़ी में रहते हुए भी सुरक्षित रहते हैं। परंतु जिस देश के लोगों की दे, जिस जिस लोग जिन लोगों के देश की सीमाएँ सुरक्षित नहीं रहती हैं, यदि उस देश के लोग महलों में भी रहते हैं तो वो उनका जीवन संकटमय रहता है, हमेशा असुरक्षित रहता है। ये ध्यान देंगे। इसलिए हमेशा अपने घर से पहले देश की सुरक्षा का ध्यान रखें। चलिएगा, ये स्वावलंबन हमको ये शिक्षा देता है। आगे की कक्षा में पढ़ेंगे कर्तव्य पालनम, ठीक है, कर्तव्य का पालन इसको पढ़ेंगे। चलिएगा, बहुत सुंदर सुंदर लेख हैं, इनका लाभ लीजिएगा, शिक्षा भी दे रहे हैं, संस्कृत लिखना भी सिखा रहे हैं लेख। चलिए, सर्वेभ्यो नमः।